जो आप सामने कोड नंबर देख रहे हैं अगर आपका ये कोड नंबर नहीं है तो आपको आपके कोड के वीडियो डिस्क्रिप्शन बोक्स में उपर ही उपर मिल जाएंगे वहां जाकर आप देख सकते हैं और बैग्ग्राउंड नोइज आपको सुनने को मिल रही होगी उस जातीन जवाब हो सकते हैं तो आपके जवाब भी ठीक हो सकता है आपने योज़क्ता संस्प्री और टेंश्ण ब्त लेना चली शुरूकर करते हैं जोर्ज पंचम की नाप की रक्षा करनी थी, इसलिए हतियार बंद पैरेदार तैनात कर दिये गए थे, ये इसका उतर हो सकता है, दूसरा, खभाग, मुड़कर देखा तो आवाक रह गए, ये रचना के अधर पर वाक्य एक भेर लिखनी है, ये संयुक्त वाक्य है, गभाग जब हम लोग ने मिल सके तब तिवारी जी सीधे पाठशाला में चले गए, सरल वाक्य में बदलना है, तो इसका सरल वाक्य बदलेगा, हम लोगों के ने मिल सकने पर तिवारी जी सीधे पाठशाला में चले गए, जी इसका उतर होगा, गभाग, मुहले भर के धेर सारे आएगा चलो जरा खूमे इसको भाव वाचे में बदलना है तो आएगा चलो जरा घूमा जाए ये इसका उतर होगा अगला है आओ बैठा जाए तो इसका उतर होगा आओ बैठे ये इसका उतर होगा गह बाबुजी से यह हाल सुना नहीं गया इसको करत्री वाचे में बदलन संगती के लिए उत्साहा नहीं दिखाया गया यह इसका उत्तर हो सकता है आगे बढ़ते हैं 24 परसन पत परीचे से संबन्दमी है तो कब घुंते उए एक सिक्मी नव युवक का विशेषन है वहीं आगे के खबर उसने अपने आप ही कहानी शुरू की सरवनाम का वीडियो देखा तो आप लिखायोंगे उसने अपने आप का पत प्रीचे देना है तो अपने आप आएगा निजवाचक सरवनाम पुलिंग या इस्रीलिंग दोनों में से आप कोई भी लिख दिया हो तो भी ठीक है निजवाचक सरुनाम है, पुलिंग या स्रीलिंग में से एक और एक वचन, तो यह इसका उतर होगा, अगला है, भगत ने अपनी पतहु को उसके भाई के साथ विदा किया, अब इस परशन में कुछ गड़वड है, भाई के साथ इकठा नहीं आएगा, या तो के साथ आएग पुलिंग और एक वचन, और अलग से के साथ का पत प्रीचे होगा, यह संबंद बोधक अव्वे है, इकठा पत प्रीचे नहीं हो सकता है, चलिए, अगले भाग के और बढ़ते हैं, मुर्तिकार हार मानने वाला कलाकार नहीं था, तो नहीं का पत प्रीचे देना है, तो क् प्रीचा की विशेष्टा है, आगे बढ़ते हैं, पांचवा, निमलिक्स में से किनी चार प्रशनों के उत्तर लिखना है, रस से संबंद नहीं था, पांस दिये होंगे, चिन में से चार आपको करने थे, करून रस का एक उधारन लिखिए, आपने अगर वीडियो देखे निमलिक्स काव्य पंक्तियों में रस पेचानकर रस का नाम लिखिए, यह मेरी गोदी की शोभा, सुक सुहाग की है लाली, शाही शान बिखारन की है, मनों कामना मतवाली, यहां वातसल्य रस है, रस से आप क्या समझते हैं, रस के बारे में आपने सुना था, तो आपने ल यह आपके सूर्दास के पद जो में जो गोपियों की बात की गई है, मतलब पूरी कविता किस रस के अंतरगत आती है, उनकी जो वीड़ा दिखाए गई है, यह लिखना था, इसके दो उत्तर है, अगर आपने दोनों में से एक लिख दिया, तो भी आपका ठीक माना कौन से दो उत्तर, पहला करुणरस और दूसरा है श्रिंगारस, श्रिंगारस की बजाए आपने व्योग श्रिंगारस लिखाओ तो और भी अच्छी बात है, वहना श्रिंगारस भी गलत नहीं होगा, व्योग श्रिंगारस और करुणरस, इन दोनों में से कोई एक लिखना था आपको अगर आपने लिग दिया तो आपको मुबारक हो